नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इस एजुकेशन चैनल पर। आज हम पर्यायवाची शब्दों को पढ़ेंगे। आपके कहने पर ही मैंने इसका Part-2 तैयार किया है। मुझे ये जानकर अच्छा लगा कि आपको मेरी ये कोशिश पसंद आई। आज की Trick को भी मैंने सरल बनाने की कोशिश की है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि शब्दों को मिलाकर एक वाक्य का निर्माण होता है, उसी तरह मैंने इन पर्यायवाची शब्दों को मिलाकर छोटे छोटे वाक्य बनाए हैं। ये वाक्य ऐसे हैं जिन्हें हम रोज़ाना काम में लेते हैं, या मैं कहूँ कि रोज़ाना के दैनिक जीवन में हम ऐसे वाक्यों को रोज़ बोलते हैं। तो इन्हीं शब्दों से हम आज की जो पर्यायवाची की जो Trick है वो हमने तैयार की है। तो आइए हम शुरू करते हैं आज का topic हमारा पर्यायवाची। तो हमारा सबसे पहला जो शब्द है वो है धनुष। सबसे पहले धनुष के पर्यायवाची कौन कौन से शब्द होते हैं वो देखेंगे। तो धनुष का पर्यायवाची होता है धनु, पिनाक, कोदण्ड, विष्खासन, चाप, शरासन और कमान। ये सब धनुष के पर्यायवाची शब्द हैं। और अब हम इन्हें एक वाक्य में इनको याद करेंगे। अगर मैं ये कहूँ कि छोटे, अगर हम पर्यायवाची शब्दों को एक एक करके याद करें तो शायद बहुत कठिन हो जाता है याद करना, लेकिन एक छोटे से वाक्य में हमको इनको एक साथ याद करें तो ये आसानी से याद रहेंगे। और वही कोशिश मैंने यहाँ पर की है। तो इसकी जो Trick है वो है धनु पिनाक को दंड विष्खासन के चाप से मिला। तो धनु पिनाक को दंड विष्खासन के चाप से मिला। धनु धनुष के लिए आ जाएगा और धनु भी हो जाएगा इससे। पिनाक ये भी धनुष का पर्यायवाची है। कोदण्ड, विष्खासन, चाप। अब इसमें हमारे जो बचा है वो है शरासन और कमान। तो कमान तो हम जानते ही हैं कि धनुष के लिए आता है, जैसे तीर कमान बोलते हैं उस तरीके से। तो और यहाँ पर बचा हमारा शरासन। तो शर मानी होता है बाण और आसन मानी जिस पर रखकर उसको चलाया जाता है। आसन जो बैठने का स्थान होता है उसको कहते हैं शर यानी बाण, और आसन यानी जिस पर रखकर उसको चलाया जाए। तो शरासन बाण धनुष के लिए आ गया। और यहाँ विशिख का अर्थ भी बाण होता है, वही विशिख और आसन दो शब्दों से मिलकर बना है ये, यानी जिस पर से बाण को चलाया जाए, तो वो हो गया हमारा विष्खासन यानी धनुष का पर्यायवाची। अगला जो हमारा शब्द है वो है अर्जुन। अर्जुन के जो पर्यायवाची होते हैं वो है सव्यसाची, पार्थ, भारत, गांडीवधारी, गुडाकेश, धनंजय और कौंतय। अब हम इन्हें याद करेंगे छोटे से वाक्य से। सांची पार्थ भारत के अर्जुन से गांडीवधारी गदाधन मांगे। कोई कह रहा है किसी से कि सांची पार्थ यानी सच्ची में पार्थ भारत के अर्जुन से गांडीवधारी गदाधन मांगे। तो सांची से बनेगा सव्यसाची, पार्थ, भारत, अर्जुन, गांडीवधारी। गड़ा से आप याद रखें गुड़ाकेश, धन से धनंजय। यहाँ जो मैंने ये शॉर्ट लिए इन्हें आप एक या दो बार ज़रूर देखें ताकि कोई आपकी गलती ना हो इससे। और बाकी तो मैंने जो पूरे नाम लिए हैं वो तो हैं ही, और जिनको शॉर्ट करके मैंने लिखा है उन्हें आप एक दो बार ज़रूर देखें। अगला हमारा पर्यायवाची शब्द है केला। केले को कुंजरासर, रंभा, मोचा, भानुफल, गजवसा और कदली ये भी कहते हैं। अब हम इन्हें याद रखें। देखिए, कुंजरासर का केला रंभा ने मोचा, भानुफल गजवसा ले गया। तो कुंजरासर का केला, जैसे आपने कई चीज़ें देखी होगी जो कहीं एक विशेष जगह की प्रसिद्ध होती है, जैसे मैं कहूँ अगर आगरा, आगरा का फेमस होता है जैसे आगरे का पेठा, तो इसी तरीके से हम याद रख सकते हैं कि कुंजरासर का केला है, रंभा ने मोचा, भानुफल गजवसा ले गया। कुंजरासर का केला तो क्या किया, रंभा ने मोचा, लेकिन भानुफल कौन ले गया, गजवसा ले गया। तो कुंजरासर से पूरा कुंजरासर हो गया। केला, केला से याद रखें, केले के पर्यायवाची याद कर रहे हैं। रंभा, रंभा भी केला का पर्यायवाची है। मोचा, भानुफल और गजवसा, ये सब केले के पर्यायवाची हो गए। अगला किनारा। ये जितने भी मैं पर्यायवाची मैंने लिए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछले जो पार्ट था उसमें भी सभी इंपॉर्टेंट थे और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इन्हें ध्यान से पढ़ें और एक दो बार इन्हें पढ़ते रहें। किनारा, किनारा के पर्यायवाची हैं पुलीन, बेला तट, पर्यंत, कूल, तीर, छोर, सिरा और तट। छोर, सिरा, तट ये हम सब जानते हैं। जो थोड़े सरल हैं उन्हें मैंने इस Trick में शामिल नहीं किया है, जो थोड़े कठिन हैं उन्हें ही लिया है। तो पुलीन, बेला तट किनारे पर कूल तीर मारे, ये सब Trick है इन्हें याद रखने के लिए, और आप कोई अन्यथा ना लें इनका। तो पुलीन एक लड़का है जो क्या करता है, बेला तट किनारे पर कूल तीर मारता है। बेला तट जैसे हमारे कई तटों के नाम है, मालाबार तट, ऐसे तो ऐसे ही बेला तट किनारे पर कूल तीर मारे। तो पुलीन किनारे का पर्यायवाची है, बेला तट किनारा, किनारे से आपको याद रहेगा, पर से पर्यंत, कूल से किनारे के लिए आता है। अगर इसमें मैं कहूँ कि छोटी मात्रा हम लगा दें कूल में, जैसे बड़ी की जगह एक छोटी मात्रा, तो वंश के लिए आ जाएगा। जब आपके शब्द युग्म आते हैं तो उसमें काम आता है। तीर, तीर बाण के लिए भी होता है और तीर किनारे के लिए भी है, तो ये आपके किनारे के पर्यायवाची। अगले हैं चंदन के पर्यायवाची। गंधसार, गंधराज, मंगल्य, सर्पावास, श्रीखंड और मलय, ये सब पर्यायवाची हैं चंदन के।
इन्हें याद रखें, चंदन की गंध से मंगल सर्पा श्रीखंड मले। चंदन की गंध से मंगल सर्पा, सर्पा सर्प का नाम है मंगल, तो मंगल सर्पा क्या मलता है? श्रीखंड मले, श्रीखंड को मलता है। तो चंदन के पर्यायवाची हो गए गंध से याद रखें गंधसार और गंधराज। मंगल से मंगल्य, सर्पा से सर्पावास, क्योंकि सर्प जो वास करता है वो चंदन के पेड़ पे करता है, तो सर्पावास हो गया। श्रीखंड और मलय से मलय। अगले पर्यायवाची हैं जल की। वारी, तोय, जीवन, पय, आब, आप, सलिल, नीर, अंबु, रस, पानी, उदक, अप और विष। विष भी जल के लिए आता है, तो इसे हम याद रखेंगे। जलवारी तोय जीवन पे, अब आप सलिल को नीर अंबु रस दो। इन्हें दो टुकड़ों में आप पढ़ें। पहला है जलवारी तोय जीवन पे, कोई कह रहा है, जैसे हम कई भाषाओं में बोलते तोय मानी तेरे पे, तो जलवारी तोय जीवन पे, अब आप सलिल को नीर अंबु नीर अंबु रस दो। जलवार दिया है तेरे जीवन पे, अब आप क्या करें, सलिल को नीर अंबु रस दे। तो जल का पर्यायवाची हो गया वारी, तोय, जीवन, पैसे याद रखें पय। अब, आप, सलिल, नीर, अंबु और रस। इसमें हमारा बच्चा है उदक और विष, ये भी जल के पर्यायवाची होते हैं। अगला पर्यायवाची है किरण का। किरण के पर्यायवाची होते हैं रश्मि, कला, कर, अंशु, मरीचि और मयूख। तो इसमें किरण रश्मि कला करके अंशु मयूख से मरी। किरण रश्मि कला करने के बाद भी अंशु मयूख से मरी, तो किरण रश्मि कला करके अंशु मयूख से मरी। तो किरण और रश्मि ये दोनों हो गए शब्द। कला हो गया, कर हो गया, अंशु, मयूख और मरी से मरीचि। मरीचि में जब आप छोटी मात्रा लगाते हैं तो इसमें किरण के पर्यायवाची बनते हैं, और जब इसमें बड़ी मात्रा लगती है तो ये सूर्य के लिए आ जाता है। अगला है पर्वत के पर्यायवाची। पर्वत के पर्यायवाची हैं पहाड़, अद्रि, गिरी, भूधर, महीधर, धरणीधर, अचल, शैल और नग। तो इसे भी हम दो वाक्यों में पढ़ें। अचल पर्वत से अद्रि गिरी। किस पर्वत से? अचल पर्वत से अद्रि गिरी। जैसे हिमालय होता है, अरावली होती है, उसी तरीके से कौन सा पर्वत है? अचल पर्वत से अद्रिगिरी। महिधर शैल नग धरणी पे डाले। जैसे ही अद्रिगिरी, महिधर ने क्या किया, जो उसके पास शैल नग थे वो धरणी पे डाले, डाल दिए। तो अचल से अचल हो गया। पर्वत से याद रखेंगे कि पर्वत के पर्यायवाची हैं। अद्रि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और गिरी, महिधर, शैल, नग, धरणी से धरणीधर। देखिए इसमें महिधर, धरणीधर और भूधर। धरणी मानी पृथ्वी और धर मानी धारण करने वाला, धरणीधर, ऐसे ही महिधर और भूधर। अगला है अमृत का पर्यायवाची। इसे शुरू करने से पहले मैं कहूँगी कि अगर आपको ये Trick पसंद आती है तो आप लाइक ज़रूर करें। देखिए लाइक करने से ही मुझे पता चलता है कि मैंने जो ट्रिक्स बनाई है वो आपको कितनी पसंद आ रही है। कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। ये सब आपकी सुविधाओं के लिए है और आप ही के कहने पर मैंने इसे दोबारा बनाया है। तो हम अमृत का पर्यायवाची पढ़ रहे हैं। तो अमृत के लिए आते हैं जो शब्द वो हैं पीयूष, सुधा, अमिय, अमी, सोम, सुरभोग, शशिरस और दिव्य पदार्थ। देखिए इसकी Trick बनी है, पीयूष अमृत सुधा से दिव्य सुरभोग बनाए, पीयूष अमृत सुधा से दिव्य सुरभोग बनाए, सोम अमी को शशिरस बताए। पीयूष तो अमृत सुधा से दिव्य सुरभोग बना रहा है, लेकिन सोम क्या कर रहा है, अमी को शशिरस बता रहा है। तो पीयूष से अमृत का पर्यायवाची हो गया, अमृत, सुधा, दिव्य से दिव्य पदार्थ, सुरभोग हो गया। सोम से सोम अमृत के लिए आता है, अमी और अमीय शशिरस भी अमृत के लिए आता है। तो ये सारे हमारे अमृत के पर्यायवाची हो गए। आज के वीडियो में इतने पर्यायवाची, और जैसा कि आपने पहले वीडियो को इतना पसंद किया और आशा करती हूँ कि ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।